नमस्कार दोस्तों, मेरे Palmistry चैनल में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम जिस पाम की एनालिसिस करेंगे, इनकी एज है 41 और पाम को अगर हम लोग देखेंगे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग पाम है। पाम में बहुत कुछ इंडिकेशन है इनके। जो पहली जो पॉजिटिव इंडिकेशन इस पाम में दिख रही है वो है इनकी fateline. बहुत लेट शुरू हो रही है, करीब करीब थर्टी फाइव थर्टी सिक्स के करीब अचानक से राहु एरिया से शुरू हो रही है और आगे बढ़ रही है। तो जब भी fateline राहु एरिया से शुरू हो तो ऐसे लोगों की ज़िंदगी में अचानक से success मिलती है, अचानक से एक बड़ी ज़िंदगी में उलटफेर होती है और उसके बाद इनको success मिलती है। ये जो चेंज होती है ऐसे लोगों की ज़िंदगी में, करियर में, ये कभी-कभी विलिंगली भी होते हैं मतलब, और कभी-कभी आ, कुछ ख़राब सिचुएशन होने के कारण भी होते हैं। कोई कोई लोग ऐसे भी होते हैं जो विशफुल छोड़ देते हैं, मतलब एक काम करते थे उसको छोड़ के नई काम में चले जाते हैं, नई करियर की तरफ चले जाते हैं। और किसी किसी लोग का सिचुएशन ऐसा बन जाता है कि उनको जाना पड़ता है। तो किस तरीके से इनके करियर में भी चेंजेस आएगी ये पता नहीं, लेकिन अचानक से बदलाव इनके ज़रूर आएगी। अभी तक नहीं आया है क्योंकि इनके जो fateline स्टार्ट हो रही है करीब करीब थर्टी फाइव थर्टी सिक्स है। तो मैंने इनको यही पूछा था कि थर्टी फाइव थर्टी सिक्स के करीब क्या आपकी करियर में अचानक से गियर अप हुई और बहुत बड़ी success मिली, तो उन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं। तो इसके मतलब ये है कि अगली बार जब ये fateline चेंज होगी वहाँ पे आपको फिर से एक मौका मिलेगा। तो अच्छा, अगली बार कब हमें देखने को मिल रही है, ये लाइन यहाँ पे ख़त्म हो रही है, दूसरी लाइन यहाँ से शुरू हो रही है। ये जो एज है लगभग आपकी हो जाएगी 41, जो आपकी प्रेजेंट एज है इसी एज के करीब। तो इसी एज के करीब हो सकती है कि आपके पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आए और उसको आप इनकैश कर पाएंगे तो आपको बड़ी success ज़रूर मिल पाएगी। नहीं तो फिर से आपको वेट करनी पड़ेगी और करीब करीब 55 के करीब फिर से fateline में चेंजेस है और उस लाइन के ऊपर एक ट्राइडेंट की फॉर्मेशन है, तब जाके हो सकती है। तो आपको अभी एक मौका मिलेगा और 54 के करीब जाके फिर से एक मौका मिलेगा ज़िंदगी में अपने कैरियर को चेंज करने के लिए और करियर में success अचीव करने के लिए। इनके जो माइंड लाइन है, माइंड लाइन के बारे में भी थोड़ा बता देता हूँ, उसके बाद हम लोग ओवरऑल पाम की ओर जाएंगे। इनके माइंड लाइन को थोड़ा फोकस कीजिए, बहुत ही छोटी माइंड लाइन है। तो ऐसे छोटे माइंड लाइन हो तो मैंने इनको पहली सवाल यही पूछा क्या क्या आप बिज़नेस करते हैं, तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं मैं बिज़नेस नहीं जॉब करता हूँ। तो मैंने कहा कि आपने बहुत बार, एक दो बार नहीं, कुछ बार नहीं, बहुत बार, काउंट करना भी मुश्किल है, इतनी ज़्यादा बार आप जॉब ज़रूर चेंज कर चुके होंगे। तो उन्होंने कहा कि हाँ मैं बहुत बार जॉब चेंज कर चुका हूँ। इतनी छोटी माइंड लाइन हो पाम में तो ये क्लियर इंडिकेशन करती है ऐसे लोग चेंज करना चाहते हैं, हमेशा अपने करियर को चेंज करना चाहते हैं। एक ही काम में लगातार रहने से ये लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, ऊब जाते हैं। तो ऐसे लोग जनरली क्या करते हैं, बहुत जॉब चेंज करते हैं, बहुत फ्रिक्वेंटली जॉब चेंज करते हैं। बहुत ही छोटी माइंड लाइन है और यही छोटी माइंड लाइन की ये पॉजिटिव है और नेगेटिव भी एक चीज़ है कि आप बहुत दिनों तक एक ही जगह पे रह नहीं सकते हैं, उसके कारण बहुत बढ़िया बढ़िया प्रमोशन की मौका छूट जाती है।
एक ही कंपनी में अगर आप लंबे समय तक रहेंगे तो बड़ी पोजीशन मिलने का जो मौका है वो छूट जाती है, नई जगह पे जाके नई तरीके से शुरू करना पड़ता है। तो ये चीज़ ऐसे लोगों को आसान भी लगती है कि नए तरीके से शुरू करें, नया जाके, उसमें उन लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती। क्यों नहीं आती है? मैं हमेशा कहता हूँ कि जब भी माइंड लाइन छोटी हो तो ऐसे लोगों की चेंजेबल नेचर होते हैं, बहुत जल्दी चेंज को ये लोग एक्सेप्ट कर पाते हैं। तो ऐसे लोग अगर बिजनेस करें, ऐसे लोग अगर बिजनेस करें तो उनकी सक्सेस बहुत बड़ी होती है, जॉब से बहुत ज़्यादा बड़ी होती है, कई गुना सक्सेस अचीव कर लेते हैं ऐसे लोग जो लोग छोटी सी माइंड लाइन के साथ बिजनेस शुरू करते हैं या बिजनेस करते हैं। तो आपको भी ज़िंदगी में मौका मिलेगा, अगर मिलती है बिज़नेस करने का अपॉर्चुनिटी और आप चाहते हैं कि मैं हाँ बिज़नेस भी करूँगा, तो ज़रूर कीजिएगा, उसमें आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलेगा। और वो चांस आपकी जो है इसी एज के करीब 41 के करीब ही ये जो दूसरी fateline उठ रही है ये बता रही है कि इसी एज के करीब आपके पास मौका ज़रूर आएगा। तो मौका आने से आप ये भी कर सकते हैं कि आप जॉब के साथ साथ बिज़नेस करें। देखिएगा बिज़नेस शुरू करने से कुछ महीने के के अंदर ही आपको सक्सेस मिलने लगेगा। उसके बाद आप डिसीजन ले लीजिएगा कि जॉब करना है कि बिज़नेस, लेकिन अपने आप को मौका ज़रूर दीजिएगा इस एज के करीब जो आपको मौका मिल रही है। नहीं तो फिर से आपको मौका मिलेगा 54 के करीब, उस टाइम पीरियड में आपको ज़रूर सक्सेस मिलेगी, क्योंकि उस लाइन के ऊपर टाइट की फॉर्मेशन बन रही है जो काफ़ी अच्छी साइन है। इस तरीके का इंडिकेशन ये बताती है कि उस एज के बाद आप बहुत तरीके का काम कर सकते हैं, दो तीन तरीके का काम कर सकते हैं और हर काम में आपको सक्सेस मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको वेट करनी पड़ेगी 54 ईयर्स एज तक। तो ये रही इनके एक करियर की रूपरेखा कि क्या हो सकती है। ओवरऑल पाम की एनालिसिस करेंगे और इनके बारे में कुछ जानेंगे, इनके और भी कुछ सवाल है उसकी भी जवाब हम लोग देते जाएंगे। ओवरऑल अगर पाम को देखेंगे तो पाम काफ़ी बड़ी है, भारी है, तो ऐसे लोग क्लियरली मेहनती इंसान होते हैं। थोड़ी रेक्टेंगुलर शेप में है लेकिन बड़ी और भारी है, तो मेहनत तो ये करना खूब जानते हैं। लंबे समय तक कंटिन्यू मेहनत करने में ऐसे लोगों की मतलब आ, कोई जवाब ही नहीं होती है। बहुत ही लंबे समय तक, मतलब बारह बारह चौदह चौदह घंटे तक भी बहुत ही ईजिली काम कर पाते हैं। इस तरीके का इंडिकेशन हमें इन पाम में देखने को मिल रही है। उसके ऊपर थंब को देखेंगे, ऐसे पाम में जनरली थंब छोटी मिलती है, तो थंब छोटी है, थंब थोड़ी मोटी भी है। ऐसे लोग थोड़ी डोमिनेटिंग नेचर के होते हैं, तो ये भी थोड़ी डोमिनेटिंग नेचर के रहेंगे। फ्लेक्सिबल थंब है, पीछे तर की तरफ घूम रही है, तो ऐसे लोग अपने डिसीजन को चेंज भी कर सकते हैं। मतलब ऊपर से कोई अगर ऑर्डर आए और आप कोई डिसीजन ले चुके हैं तो वो जो चेंज करने में फ्लेक्सिबिलिटी रहती है ऐसे लोगों में अच्छी रहती है। थंब के बीच में देखेंगे व्हील और लॉजिक पर दोनों ही बराबर हिस्सों में बटी हुई है। व्हील पावर थोड़ी हमें ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है, यहाँ पे मांस ज़्यादा है और स्ट्रॉन्ग भी है, तो प्रैक्टिकल फील्ड में काम आ, एग्जीक्यूशन के काम आप बढ़िया तरीके से कर पाते हैं, उसकी इंडिकेशन देखने को मिल रही है। लॉजिक पार्ट भी ठीक ठाक है, ऐसा नहीं है कि आप प्लानिंग के काम में माहिर नहीं है, प्लानिंग के काम भी अच्छी तरह से कर पाएंगे। अपने अंडर जो लोग काम करते हैं, आपके अंडर जो लोग काम करेंगे उसको भी अच्छी तरह से आप हैंडल कर पाएंगे। लॉजिक लॉजिक पार्ट भी ठीक ठाक दिख रही है, लेकिन यहाँ पे हमें बहुत बढ़िया कुछ साइन देखने को नहीं मिल रही। एक छोटी सी जॉब की फॉर्मेशन है, थोड़ी बड़ी होनी चाहिए थी, जो आपके यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। लेकिन फिर भी ये नेगेटिव नहीं है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव भी नहीं है। पैसे के मामले में बहुत ज़्यादा हेल्प तो आपके थंब नहीं कर पाएगी। इंडेक्स फिंगर को देखेंगे, क्रॉक है, तो लीडरशिप क्वालिटी आप में अच्छी रहेगी। बाकी सारे फिंगर की फॉर्मेशन हमें ठीक ठाक दिख रही है। अभी चलते हैं हम लोग माउंट की ओर। मरकरी माउंट को देखेंगे तो बहुत ज़्यादा खड़ी लाइन है, तो अगर आप बिजनेस करते हैं तो वहाँ पे लिक्विड मनी की प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप बिजनेस करते हैं तो ये सारे जो लाइन्स है इसके कारण आपकी लिक्विड मनी की प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप में हीलिंग क्वालिटी रहेगी। इसको हीलिंग लाइन कहते हैं। जनरली हम लोग देखते हैं डॉक्टर, नर्स जो इन पेशाओं में रहते हैं उन लोगों के पास में इस तरीके का लाइन रहते हैं। ये लाइन इंडिकेशन करती है, चाहे आप जाने या ना जाने, मतलब आपके पहचान के हो, जान जान पहचान के हो या ना हो, अगर कोई तकलीफ़ में है और आप देख रहे हैं तो उसके लिए आप मदद ज़रूर करते हैं। अच्छी लाइन है तो अच्छी इंडिकेशन भी देखने को मिल रही है। लाइफ लाइन के करीब से इस तरीके से मरकरी लाइन आ रही है। ये ऐसे पाम में लाइंस कम होते हैं, हेवी पाम में लाइंस कम होती है, लेकिन अगर छोटी सी भी इंडिकेशन मिले तो स्ट्रांगली इंडिकेशन ज़रूर करती है। तो मरकरी आपकी स्ट्रॉन्ग है, बिजनेस करना चाहते हैं तो बिजनेस ज़रूर कर पाएंगे। आप में एनालिसिस करने की, बिजनेस करने की क्षमता काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिल रही है। लेकिन ये जो लाइन मरकरी की तरफ जा रही है, लाइफ लाइन को बहुत ही स्ट्रांगली काट के जा रही है। ये एक दूसरी लाइन है, ये इंडिकेशन कर रही है कि आपके लीवर से जुड़ी हुई या डाइजेस्टिव सिस्टम से जुड़ी हुई डिजीज़ होने का खतरा रहेगा। अगर इस तरीके का प्रॉब्लम आप में है तो डॉक्टर से सलाह मशवरा ज़रूर करिएगा। ये आपके लिए थोड़ी ख़राब सिचुएशन हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। सन माउंट की ओर ध्यान देंगे, स्ट्रॉन्ग सनलाइन तो नहीं है लेकिन सन की लाइन है। ये जो टेढ़ी मेढ़ी लाइन चलती है ना सन माउंट में, ये कोई रिजल्ट नहीं दे पाती है। तो यहाँ पे हमें थोड़ी बहुत अच्छी इंडिकेशन देखने को नहीं मिल रही, लेकिन इस पाम में फ़िश की फॉर्मेशन भी है। हम लोग दूसरी पिक्चर में जाके देखते हैं उसको। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो हम लोगों को पता चलेगा कि यहाँ पे एक छोटी सी फ़िश की फॉर्मेशन बन रही है, यहाँ पे एक हल्की सी फ़िश की फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं है लेकिन है। यहाँ पे एक इस तरीके का बन रही है। तो ये जो इंडिकेशन दिखा रही है कि फ़िश की फॉर्मेशन तो इनके पाम में है, बहुत क्लियर और स्ट्रॉन्ग नहीं है लेकिन है। तो जब है तो रिजल्ट तो थोड़ी बहुत ज़रूर मिल पाएगी आपको, अच्छी success, अच्छी फेम और पैसे आपको ज़रूर मिल पाएगी। आपके पाम पैसे वाले का ही पाम है, उस तरीके का पाम का ही इंडिकेशन दिख रही है, तो पैसे आप ज़रूर कमा पाएंगे और वो अचानक से कभी भी आपकी ज़िंदगी में आ सकती है वो मौका। हम लोग फिर भी यार और एक बार ढूंढने की कोशिश करेंगे कि किस टाइम पीरियड में सबसे ज़्यादा आपकी पाम एक्टिव होगी। यहाँ पे ट्रायंगल बन रही है, काफ़ी अच्छी इंडिकेशन है। तो एसेट आपके होंगे, बहुत बड़ी तो नहीं लेकिन फिर भी अच्छी एसेट आपके पास ज़रूर होंगे। खुद के घर, खुद के ज़मीन जायदाद होने का इंडिकेशन क्लियरली आपके पाम में हमें देखने को मिल रही है। सैटर्न माउंट बहुत और सबसे पॉजिटिव माउंट आपके पाम में सैटर्न माउंट है। क्यों? क्योंकि ये माउंट सबसे ऊपर में है। इसकी इंडिकेशन देखें तो ये सबसे ऊपर है, इसकी जगह भी बहुत ज़्यादा मिल रही है। सैटर्न माउंट की जो जगह है बहुत ज़्यादा मिल रही है आपके पाम में। उसके ऊपर जो मेन साइन आपके पाम में है, ये जो लाइन उठ रही है इसके ऊपर ट्राइडेंट की फॉर्मेशन बिल्कुल क्लियर है। तो ये जो साइन बता रही है बहुत ही पॉजिटिव साइन है, बहुत ही अच्छी इंडिकेशन है। सिर्फ मल्टीपल काम ही नहीं दे पाती है आपको, और किसी माउंट के ऊपर अगर अच्छी साइन हो जाए, क्लियर हो जाए, तो वो उस माउंट से जुड़ी हुई जो success है वो भी आपको मिल पाएगी। सैटर्न जो है वो भाग्य स्थान है, भाग्य की जगह है, किस्मत की जगह है। तो उस पे ऊपर अगर आपकी अच्छी फॉर्चून साइन आता हुआ दिखे तो आपकी किस्मत भी बदलेगी और आपको अच्छी बड़ी success भी मिल भी पाएगी। आपने एक सवाल पूछा है क्या मैं करोड़पति बन पाऊंगा? ज़रूर बन पाएंगे इस साइन के साथ साथ और सन में दो तीन छोटी मोटी फिश फॉर्मेशन के साथ साथ आप करोड़पति तो बहुत ही ज़रूर ईजिली बन पाएंगे। अगर आप बिजनेस करते हैं और उसको अच्छी तरह से रन करते हैं तो करोड़पति से भी बहुत आगे आप बढ़ सकते हैं। उस तरीके का क्लियर इंडिकेशन इस पाम में है। बहुत सारी छोटी छोटी हमें धनरेखा भी देखेगी, देखने को मिलेगा यहाँ पे इस तरीके का। तो धनरेखा अगर पाम में हो तो ऐसे लोगों की धन की कमी नहीं रहती है। जो भी चीज़ की ज़रूरत हो वो सारे चीज़ों के लिए पैसे आपके पास ज़रूर रहते हैं। ये सारे लाइन की जो झुकाव है वो थोड़ी सन माउंट की ओर हमें देखने को मिल रही है धनरेखा की। तो ये फॉरेन से भी जोड़ते हैं। फॉरेन मतलब हमेशा विदेश नहीं, मैं हमेशा कहता हूँ फॉरेन मतलब अपनी जन्म स्थान से बहुत दूर जाके कामकाज करना। तो उस तरीके का मौका मिले तो भी करिएगा, चाहे वो बिजनेस हो, जॉब हो, कुछ भी हो। अगर आपको दूर जाके काम करने का मौका मिलता है तो ज़रूर कीजिएगा, उसमें भी आपको अच्छी success ज़रूर मिल पाएगी। चलते हैं जुपिटर माउंट की ओर। माउंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जगह ठीक ठाक दिख रही है। ऐसे पाम में बहुत बड़ी जुपिटर माउंट नहीं होती है, लेकिन फिर भी पाम के हिसाब से आपकी जुपिटर माउंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। उसके ऊपर सलमान रिंग एक ही है, लेकिन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और बड़ी है। तो इस तरीके का बड़ी जो अगर आपको सलमान रिंग दिखे तो ऐसे लोग बहुत ही ज़्यादा निष्ठावान होते हैं अपने काम में, बहुत ही ज़्यादा निष्ठा को दिखाती है अपने काम में। मिस्टिकल साइंस में भी इंटरेस्ट रहती है, ऐसे लोगों में धर्म के प्रति भी बिलीव रहती है। तो ये सब कुछ आपके पॉजिटिव इंडिकेशन हमें आपकी जुपिटर माउंट में देखने को मिल रही है। स्क्वायर की फॉर्मेशन इस तरीके से बन रही है। तो जब स्क्वायर साइन आए जुपिटर माउंट में तो ऐसे लोगों की लीडरशिप क्वालिटी अच्छी रहती है। इसे टीचर स्क्वायर कहते हैं। दूसरों को सिखाने की जो आपकी क्वालिटीज़ है, चाहे वो आपकी स्टूडेंट हो, आपके लीडरशिप में रहने वाले आपके कॉलीग्स हो, उन सभी को आप अच्छी तरह से समझा और सिखा सकते हैं। उसकी क्वालिटी हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। और क्या चीज़ है, दूसरी पिक्चर में जाएंगे।
अभी बात कर लेते हैं मार्स माउंट के बारे में। मार्स माउंट आपकी ठीक ठाक है, आपके पाम के हिसाब से मार्स माउंट और थोड़ा बड़ा होना चाहिए था, लेकिन वो हमें दिख नहीं रही है। ठीक ठाक मार्स माउंट ही देखने को मिल रही है, जगह थोड़ी हम लोगों को कम मिल रही है, उभार ठीक है। तो शायद आपको फील्ड में ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। डिफेंसिव मार्स तो हमें आपके पाम के हिसाब से फ्लैट देखने को मिल रही है, तो शायद आपको फील्ड में ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो फील्ड में ज़्यादा काम ना करने से भी आपको सक्सेस मिल जाएगी और रियल स्टेट से जुड़ी हुई बहुत बड़ा फ़ायदा मिलेगा, उसका भी इंडिकेशन आपके पाम में नहीं है। थोड़ी एनर्जी लेवल बीच बीच में आपको कम मिलता हुआ दिखेगा, क्योंकि पाम काफ़ी बड़ी है तो एनर्जी की भंडार है आप, उसमें बीच बीच में आपको गैप ज़रूर दिखेगा। अपने बहुत सारे स्टोन पहन रखे हैं, उसमें अगर मूंगा है तो बढ़िया रहेगा, अगर नहीं है तो मूंगा आपको चाहिए था, क्योंकि मार्स आपकी जो है हमें पाम के हिसाब से वैसे कमज़ोर नहीं है, पाम के हिसाब से थोड़ी फ्लैट देखने को मिल रही है। यहाँ पे देखेंगे वेनस माउंट में बहुत ज़्यादा लग्जरी लाइन है, लग्जरी लाइफ आप लोग लीड करते हैं। इस तरीके का पाम वाले इंसान लग्जरी लाइफ काफ़ी लीड भी करते हैं। ऐसे लोगों की ज़िंदगी में पैशन भी रहते हैं कि मैं महंगा गाड़ी, महंगा फ्लैट खरीदूँ, महंगा गाड़ी में रहूँ, कपड़े वगैरह जो रहते हैं उसमें ज़्यादा खर्च करना चाहते हैं। तो उस तरीके का इंडिकेशन आपके पाम में भी है। तो लग्जरी में खर्च करना और लग्जरी लाइफ लीड करने की इंडिकेशन आपके पाम में हमें क्लियरली देखने को मिल रही है। खड़ी लाइन की थोड़ी अभाव है, नीचे से शुरू होके आना चाहिए, जो हमें यहाँ पे तो देखने को मिल रही है इस तरीके से, लेकिन ये सारे स्टार्टिंग पॉइंट हमें बहुत ज़्यादा क्लियरली नीचे से नहीं देखने को मिल रही है। यहाँ से हल्की फुल्की हमें देखने को मिल रही है और ज़्यादा स्ट्रांग होना है। तो बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद ही आपको अभी सक्सेस मिल रही है। ऐसा नहीं है कि आपको सक्सेस या जो भी आपको ज़िंदगी में मिलना चाहिए बहुत आसानी से मिल रही है, तो थोड़ी स्ट्रगल उसके लिए करनी पड़ रही है। मून माउंट बड़ी है, स्ट्रॉन्ग है, इमेजिनेशन पावर काफ़ी हाई है, इंट्यूशन पावर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे इस तरीके का लाइन दिखाती है कि आपको ट्रैवल करनी पड़ती है। फील्ड में वर्क बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली तो दिख नहीं रही थी मार्स माउंट से, लेकिन मून माउंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग और बड़ी होने के कारण ये ट्रैवल दिखा रही है। शायद आपको लंबी ट्रैवल भी करने की ज़रूरत पड़ रही है, आगे भी पड़ेगी। तो ट्रैवल की इंडिकेशन भी आपके पाम में हमें देखने को मिल रही है। चलते हैं लाइंस की ओर। हार्ट लाइन की बात करेंगे। Heart line finishing point moon Saturn mount की तरफ ही है, तो ये लोग अपने लिए ही ज़्यादा सोचते हैं और उस हिसाब से काम करते हैं, खुद के नफ़ा नुकसान उसकी बारे में ज़्यादा ध्यान रखते हैं। काफ़ी पॉजिटिव इंडिकेशन है। लेकिन ये जो लाइन है ये काफ़ी डिस्टर्बिंग लाइन है। इस तरीके का लाइन नहीं होना चाहिए पाम में, जो इनके पाम में है, और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि माइंड लाइन को काट के भी नीचे आ रही है। ये क्लियर कट इंडिकेशन करती है कि कोई ना कोई रिलेशनशिप, बहुत ही डीप रिलेशनशिप इनकी कट ज़रूर हुई होगी। तो मैंने इनको यही पूछा इन्होंने अपने सवाल भी पूछा है कि फोर्टी वन ईयर्स एज हो चुकी है, मेरी शादी कब होगी। तो ये जो पाम है वो इस तरीके का पाम नहीं है कि कोई भी कनेक्शन नहीं बनी थी इस एज में। तो मैंने इनको यही पूछा कि, कि एक रिलेशनशिप आपकी टूट चुकी है, तो उन्होंने कहा कि हाँ टूट चुकी है। तो उसकी इंडिकेशन हमें क्लियरली देखने को मिल रही है इस लाइन के द्वारा कि इनकी एक रिलेशनशिप टूटनी चाहिए थी और वो टूट चुकी है। अभी शादी कब होगी और शादी की लाइफ कैसी रहेगी, एक ही इंडिकेशन है आपके पाम में। अगर देखें जुपिटर माउंट से बहुत बड़ी कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक ही जो डिस्टर्बिंग लाइन है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसके कारण आपका हुआ। लेकिन यही लाइन क्या बार बार आपको तकलीफ देगी? नहीं देगी। दो तीन साइन अगर इंडिकेशन होती तो मैं ज़रूर कहता कि आपको तकलीफ ज़रूर देगी। और आपके और एक फॉर्चुनेट आपके इंडिकेशन है जो है आपके मैरिज लाइन की ओर अगर हम लोग जाएं तो हम लोगों को देखने को मिलेगा कि आपके मैरिज लाइन जो है काफ़ी देर से शुरू हो रही है, काफ़ी देर से, यहाँ पे बहुत ही ऊपर। इसको अगर हम लोग एज कैलकुलेशन करेंगे तो थर्टी फाइव यहाँ पे होगी, नहीं थोड़ी और ऊपर होगी, यहाँ पे होगी। इस एज के करीब मिडिल करेंगे तो थर्टी फाइव के करीब हो रही है। तो ये जो थर्टी फाइव है इसके भी बहुत ज़्यादा ऊपर हमें देखने को मिल रही है कि आपकी मैरिज एक एक्चुअल मैरिज लाइन है पाम में। तो आपकी शादी लेट नहीं, बहुत ज़्यादा लेट है। एक रिलेशनशिप टूट चुकी है और जो ये एज आ रही है इस एज के करीब आपको शादी ज़रूर हो पाएगी। यहाँ पे कुछ ज़रूर हल्का लाइन है जो हमें यहाँ पे पिक्चर में नहीं दिख रही थी, जिनके कारण इनके रिलेशनशिप टूटा था बन के। लेकिन ये जो एज है ये लेट ही है, फोर्टी के बाद ही है, तो आपकी शादी अभी हो जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपकी शादी हो जाएगी इसी एज के करीब लगभग आप कोशिश कीजिएगा हो जाएगी। और ये जो आपने पहनी है मोती, शायद अगर मोती पहनी है और ओरिजिनल मोती पहनी है तो यही आपका काम करेगा शादी देने के लिए। तो आपने रेमेडी ले ली है, मैं भी यही रेमेडी देता आपका। लेट मैरिज जिन लोगों के होते हैं मैरिज आने के टाइम में हम लोग यही रेमेडी देते हैं और ये अच्छी काम भी करते हैं। तो जिन्होंने भी आपको दिया है ठीक रेमेडी दिया है, इसके कारण आपको शादी भी हो जाएगी। तो शादी के बारे में आपको ज़्यादा और घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये लेट मैरिज है, लेट मैरिज होगी और एक ही डिस्टर्बेंस थी जो हम लोग देख चुके हैं कि हो के बीत चुकी है, तो मेजर कोई और चेंजेस और डिस्टर्बेंस नहीं आएगी, तो आपकी मैरिज लाइफ भी अच्छी जाएगी। तो अभी बात करते हैं आपकी फाइनेंशियल की, और सॉरी बाकी सारे लाइंस की थोड़ी बात कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग फाइनेंशियल कैसा रहेगा ये पाम हम लोग देख लेंगे। बचपन में के एज में थोड़ी मोटी छोटी मोटी प्रॉब्लम थी टीनेज तक। जनरली इनके हेल्थ के ऊपर शायद ज़्यादा ट्रैवल थी। क्यों अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे एकदम क्लियर जॉब की फॉर्मेशन है, उसके बाद फिर से एक जॉब की फॉर्मेशन है, उसके बाद यहाँ पे भी जॉब की फॉर्मेशन है, यहाँ पे भी जॉब की फॉर्मेशन है। तो इस तरीके का अगर आपको बहुत ज़्यादा जॉब की फॉर्मेशन दिखे लाइफ लाइन की शुरुआत में या मिडिल में, तो ऐसे लोग टीनेज तक जनरली अपनी हेल्थ को लेकर थोड़ी प्रॉब्लम में रहते हैं। हेल्थ या फाइनेंशियल कंडीशन फैमिली की, ये दोनों प्रॉब्लम में ही घिरा हुआ इनका बचपन और टीनेज हम लोग देख रहे हैं। उसके बाद अगर देखें तो माइंड लाइन इनकी ठीक ठाक चल रही है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही छोटी है, जिनके कारण किसी भी तरीके का चेंजेबल काम करने में आप लोगों को ज़्यादा success मिलती है। जॉब में तो करेंगे तो फ्रिक्वेंटली चेंज होता ही रहेगा, लेकिन अगर कभी भी बिज़नेस करते हैं और वो बिज़नेस करते हैं ट्रेडिंग के बिज़नेस, जहाँ पे आपको हेवी मशीनरीज की ज़रूरत ना हो, अपने खुद के मैन्युफैक्चरिंग की ज़रूरत ना हो, आप किसी से सामान खरीदे बना बनाया हुआ और उसको मार्केटिंग करें, तो उस तरीके का कामकाज में आपको ये जो लाइन है बहुत ही अच्छी success दे पाएगी। तो उस तरीके का बिज़नेस का खोज ज़रूर कीजिएगा, उस तरीके का बिज़नेस में आपको बहुत अच्छी success मिल पाएगी। लाइफ लाइन को देखेंगे, शुरुआत में प्रॉब्लम, उसके बाद आपकी जो लाइफ लाइन है यहाँ से बनावट ठीक ठाक हमें देखने को मिल रही है, और यहाँ पे एक असेंडिंग लाइन और यहाँ पे एक असेंडिंग लाइन बनता हुआ हमें देखने को मिल रही है। ये भी बीत चुकी है, नहीं सॉरी, ये कहा, ये जो लाइन हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है, ये थोड़ा कैलकुलेट कर लेते हैं। हाँ, ये बीत चुकी है करीब करीब, ये भी इंडिकेशन दिखा रही है कि 35 के करीब ये होगी आपकी 32 के करीब। आगे चल के कोई असेंडिंग लाइन है नहीं, और इसी एज के करीब 42 43 के करीब एक कट्ठे लाइफ लाइन में, तो इसके थोड़ा संभाल के रहिएगा, सेहत में वहाँ पे थोड़ी ट्रैवल हो सकती है। मार्स लाइन का सपोर्ट बनता हुआ देखने को मिल रही है, तो बहुत बड़ी मेजर कोई इम्पैक्ट आएगी और बहुत ज़्यादा नुकसान होगा आपका सेहत में, ऐसा नहीं, लेकिन थोड़ी बहुत तो नुकसान देने का ये इंडिकेशन है। जनरली ये अगर डिजीज़ देता है, अगर ये लाइन डिजीज़ देती है तो लीवर या पेट से जुड़ी हुई डिजीज़ दे डिजीज़ देगा। अगर कोई एक्सीडेंट होती है तो वहाँ पे ब्लड ज़्यादा बहने की इंडिकेशन देखने को मिल रही है। हड्डी में ज़्यादा चोट ना लगे लेकिन ब्लड ज़रूर बह सकती है, क्योंकि आपकी ये जो एरिया है ये वेनस माउंट से जुड़ी हुई एरिया है। वेनस माउंट से अगर जुड़ी एरिया हो तो कमर से नीचे की चोट लगने की ज़्यादा संभावना रहती है, तो उसके बारे में थोड़ा ध्यान में रखिएगा। इसी एज के लगभग 42 43 के करीब ये इंडिकेशन बन रही है। उसके बाद आपकी लाइफ लाइन ठीक है, कोई भी मेजर प्रॉब्लम इंडिकेशन नहीं दिख रही है। लाइफ लाइन यहाँ से एक दूसरी लाइन के साथ इस तरीके से अंदर की तरफ आ रही है। ये गार्जियन की इंडिकेशन है, आप में गार्जियन की एक क्वालिटी रहेगी, आप दूसरों का मदद करने चाहते हैं और करते भी हैं, रिलेटिव हो, दोस्त हो, कोई भी प्रॉब्लम में आए, तकलीफ में आए, आप लोग दौड़ के जाते हैं और उसकी हेल्प करते हैं। ये एक अच्छी इंडिकेशन हमें आपकी देखने को मिल रही है। ये हो गई आपकी लाइंस की। अभी हम लोग बात करेंगे आपकी फाइनेंशियल। आपकी फाइनेंशियल वैसे बहुत अच्छी है, अगर आप जॉब भी करेंगे तो भी करोड़पति बन जाएंगे, क्योंकि अपर अमाउंट की जो जगह है आपकी पाम में, एक एक करके मैं बताता हूँ। पहले पाम की कलर बहुत ही बढ़िया और रईसों वाला, अमीरों वाला पाम की कलर और पाम की पैटर्न है। पाम में मांस भरी हुई है, पाम की कलर बहुत ही बढ़िया है, इसे इस तरीके से भी कह सकते हैं कि मनी मैग्नेट की तरह पाम की कलर है। ऐसे पाम में पैसे ज़रूर खींचे आते हैं, इस तरीके का है। सारे के सारे जो ऊपर के माउंट है उभरा हुआ है, कहीं पे भी प्रॉब्लम नहीं है, डेवलप माउंट है। एक भी यहाँ पे हमें अंडर डेवलप माउंट या कमज़ोर माउंट देखने को नहीं मिल रही है, सिर्फ मार्स माउंट जो है फ्लैट है और किसी भी माउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपर माउंट की जो जगह है वो काफ़ी अच्छी मिल रही है, अपर माउंट की जो जगह है वो काफ़ी अच्छी मिल रही है। सन और सटर्न को देखिए, ये अचानक से ऐसे लग रहा है कि उछल के ऊपर की तरफ जा रही है। जुपिटर और मरकरी की माउंट का अगर फिंगर की यहाँ से हम लोग इस तरीके से लाइन ड्रॉ करेंगे तो बहुत ज़्यादा एक्सेस स्पेस मिल रही है हम लोगों के ऊपर की तरफ। तो ये बता रही है कि इनके सन और सटर्न की माउंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और बड़ी है, जिनके कारण ऐसे लोगों को पैसे बनते हैं, काफ़ी अच्छी पैसे बनते हैं, पैसे वाले ये इंसान बनते हैं, चाहे ऊपर की तरफ हो या हार्ट लाइन की बनावट के कारण नीचे की तरफ। अगर सन और सटर्न माउंट को बहुत ज़्यादा जगह, आइडेंटिकल जगह आपको देखते ही पता चलती है कि इस तरीके का माउंट, ये माउंट में ज़्यादा जगह मिल रही है, तो ऐसे पाम में काफ़ी ज़्यादा पैसे भी बनते हैं। तीनों के तीनों मेन लाइन की पैटर्न को थोड़ा समझ, समझते हैं हम लोग। कहीं पे भी कोई भी दिक्कत नहीं है, क्लियर लाइन है, जैसे हार्ट लाइन उसी तरीके का माइंड लाइन, लाइफ लाइन की शुरुआत को छोड़ देंगे तो बाकी की लाइफ लाइन भी काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन दिखा रही है। और मैं हमेशा कहता हूँ जब तीन मेन लाइन अच्छी हो, तीनों के तीनों मेन लाइन आपकी अच्छी हो, तो आपके पास success ज़रूर आएगी, आप success ज़रूर अचीव कर पाएंगे अगर आप करना चाहते हैं तो, अगर आप कोशिश करते हैं तो success आपको ज़रूर मिल पाएगी। आपके पास अपॉर्चुनिटी पहले भी ज़रूर आई होगी ज़िंदगी में, शायद आपने एक्सेप्ट नहीं किया है बिज़नेस का। हो ही नहीं सकता है कि इस तरीके का माइंड लाइन हो और आपके पास ज़िंदगी में बिज़नेस की अपॉर्चुनिटी ना आए। ज़रूर आई होगी, शायद आपने एक्सेप्ट नहीं की, कोई भी कारण हो सकती है। आगे चल के अगर आती है तो ज़रूर एक्सेप्ट करिएगा, साइड में करिएगा जॉब के साथ साथ, उसके साथ आपको बिज़नेस में बहुत अच्छी success मिलता हुआ दिखेगा। जो ये है करीब करीब फोर्टी वन, फोर्टी टू जो परसेंटेज है, यहाँ पे हमें एक नया fateline देखने को मिल रही है। ये आपको मौका देगा, ये आपको चांस देगा। अगर आप बिज़नेस नहीं करना चाहते तो जॉब में भी आपको अच्छी बदलाव, अच्छी चांस, अच्छी प्रमोशन ज़रूर दे पाएगी, उसके कारण भी आपको काफ़ी अच्छी success मिलेगी। और आगे चल के यहाँ पे हमें थोड़ी गैप देखने को मिल रही है, करीब करीब ये होगी आपकी four, fifty one, fifty two के करीब से फिफ्टी फोर तक। तो दो तीन साल का फिफ्टी के बाद आपको थोड़ी ट्रैवल रहेगी, थोड़ी स्ट्रगल, थोड़ी ट्रैवल, थोड़ी फाइनेंशियल क्राइसिस उस एज तक रहेगी, क्योंकि उस एज में आपकी fateline नहीं है। फिर फिफ्टी फोर के बाद आपकी fateline फिर से उठ रही है और ये तो काफ़ी अच्छी है। फिफ्टी फोर के बाद आपकी करियर में बहुत अच्छी success मिलने का क्लियर इंडिकेशन हमें देखने को मिल रही है। तो ये है इस पाम की एनालिसिस। इसी के साथ साथ इस एनालिसिस को यहीं पे रखेंगे, एक नई पाम लेके बहुत जल्द आएंगे। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, शुक्रिया आप लोगों का।